Learn easy and smart, Hindi Dictation, Start जन्हिती आचिका पर सुनाया फेशला की तलक टिपपनी सिक्षित की ही सुनवाई नहीं आम जन्हिती तो कल्पना भी नहीं कर सकते कोट, कोटा इस्ताई लोक अदालत ने बुदवार को एक जन्हिती आचिका का निस्तारण करते हुए बिजली विभाग के अधिकारियों के खिलाप तलक टिपपनी की टिपपनी में कहा की शिक्षित वेक्ती की शिकायत परियदी कारेवाही नहीं की जाती तो आम नागरिक जो अशिक्षित वो गरीब होता है उसकी सुनवाई संबंदित विभाग में होने की कल्पना भी नहीं की जा सकती अधालत ने यह टिपपनी न्यु जवाहर नगर निवासी एडवोकेट योगेश गुपता की ओर से पेश जनहित याचिका का निस्तारण करते हुए की गुपता ने जैपुर विजित वित्रण निगम निमिटेड नयापुरा के अधीशासी अभियंता इटावा के अधिकसक अभियंता वो सहायक अभियंता के खिलाब याचिका पेश की थी इसमें कहा था की उन्होंने खातोली इस्तित अपने मकान पर बिजली कनेक्शन ले रखा था लेकिन कोटा रहने के कारण उन्होंने गाउं के मकान के बिल की बकाया रासी जमा करवा कर 17 नौंबर 2016 को कनेक्शन कटवा लिया इसके बाद भी दिसंबर का 6800 रुपे का बिल जारी कर दिया गया इस संबंद में वे इटावा इस्थित विभाग के कार्याले गए तो वहां उन्होंसे दोबरा बिल नहीं आने की बात कही इसके बाद भी फरवरी अप्रेल वजून 2017 का बिल जारी कर दिया गया इसे ठीक करवाने में परिवादी को बार बार विभाग के चक्कर लगाने से परेसानीव मानसिक संताप हुआ याचिका में कहा कि सभी बिलों की राशी निरस्त करवाने के अलावा उन्हें पांच हजार रुपे मानसिक संताप भी दिलाया जाए इस पर अदालत की ओर से जारी नोटिस के जवाब में बिजली विभाग ने कहा कि कनेक्शन कटने के बाद भी परिवादी ने खंबे से सीधे आंकडे डाल कर अवेद कनेक्शन ले रखा है जिस से उनके उप्योग के बिल भेजी जा रहे हैं रिष्टाई लोक अदालत के अध्यक्स के लास चंद मीना सदस्य जय अजे पारिकव डॉक्टर अरुन सर्माने सभी पक्षों को सुनने के बाद आदेश में कहा कि एक जागरुक वेक्ति जो व्यवसाई से अभी भासक है उसके द्वारा बिजली विभाग के संबंदित अधिकारियों के यहां जाकर निवेदन करने के बावजूद कोई सुनवाई नहीं की गई और कनेक्शन कटने के बाद भी बार बार बिजली के बिल बेजे जा रहे हैं इससे इसपष्ट होता है कि विभाग के अधिकारी अपने दाइत्वों के प्रती कितने जिम्मेदार हैं वेतन काटकर करोशती पूर्ती अधालत ने कहा कि परिवादी के 17 नौंबर 2016 के बाद जारी सभी बिलों की रासी वसूल नहीं करेंगे साथ ही परिवादी को बतोर शती पूर्ती मानशिक संताप की रासी पांच हजार रुपे ततकालिन सहायक अभियंता इटावा के वेतन से काटकर दी जाए कलेक्टर व कमपनी के सी-ओ को नोटिस अधालत पहुंचा स्मार्ट मीटर लगाने का मामला कोटा सहर में निजी बिजली कमपनी की ओर से उपभोकताओं के घरों पर लगाय जा रहे स्मार्ट मीटर का मामला अदालत पहुँच गया पाँच वकीलों की ओर से पेश जनहित याजिका पर अदालत ने मंगलवार को जिला कलेक्टर व बिजिली कमपनी के सीओ को नोटिस जारी कर आट दिसंबर को जवाब देने को कहा है एड़ोकेट विरेंदर कुमार सकसेना राजिंदर मालविये हितेस जेन के स्रीलाल बेरवा वसंजे पाटोदी ने जिला कलेक्टर विजिली कमपनी सीओ के सीओ और कोटा विजित वित्रण निगम लिमिटेड के खिलाप इस्ताई लोग अदालत में जनहित याजिका पेस की इसमें कहा कि शहर में उपभोकताओं के घरों पर कई वर्सों से इलेक्ट्रोनिक मीटर लगे हुए हैं इनकी रिडिंग के आधार पर ही बिजली बिलों का भुकतान किया जा रहा है उन मीटरों में किसी तरह की कोई खराबी नहीं होने के बावजूद बिजली कमपनी अनावस्चक रूप से बिना किसी उचित कारण के उन मीटरों को बदल कर स्मार्ट मीटर लगा रही है जबकि स्मार्ट मीटर इलेक्ट्रोनिक मीटरों की तुलना में तेज घूमते हैं इस कारण उपभुकताओं को अधिक विद्यतभार वहन करना पड़ रहा है इस से उपभुकताओं को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ रहा है याचिका में कहा कि अधिकारियों को आदेशित किया जाए कि शहर में पूरू में लगे एलेक्ट्रोनिक मीटरों को बदल कर स्मार्ट मीटर नहीं लगाएं साथ ही पुराने मीटरों में किसी तरह का परिवर्तनव छेड़ चाड़ नहीं की जाए IPS के रिश्वत लेने का मामला एक तरफ सरकार काला कानून लाने को उतारू है वहीं ब्रश्टाचार पर परदा डालने की कार गुजारी भी दिकी मामला रिश्वत खोरी के आरोप में पकड़े जा चुके IPS अजय सिंग का है उनके खिलाप कार्मिक विभाग ने फाइल पर तो ब्रश्टाचार की धाराओं में अभी योजन स्विकरती दी थी लेकिन जब चिठी निकाली तो उसमें से इन धाराओं को गायब कर दिया नतीजदन महज इस एक चिठी के आधार पर अजय भरश्टाचार के गंभीर मामले में कोर्ट से डिस्चार्ज हो गए मामले को ACB ने छोड़ा नहीं और 5 साल बाद अब बरश्टाचार के इस मामले की अभी योजन स्विकरती में हुए बरश्टाचार की साजिस सामने आई है 21 जून 2012 को ACB ने अजमेर में सहायक पुलिस निर्खशक प्रेंच सिंग को रिश्वत लेते गिरपतार किया था प्रेंच सिंग ने बताया था उसने सहायक पुलिस अधिक्शक अजय सिंग के लिए रिश्वत ली ट्रेप के दोरान अजय अजमेर से निकल गए जिने कानोता में पकड़ा गया ACB ने अजय सिंग को डेड़ लाग की रिश्वत के आरोप में गिरपतार किया था जाज पूरी कर ACB ने चालान पेस करने के लिए सरकार से अभी योजन स्विकरती मांगी इस्टोप धन्यवाद